नमस्कार बहुत स्वागत है बुलिटिन में आपका मैं हूँ आपके साथ शीनम शर्मा आठ बजी की तमाम बड़ी खबरे आपको बताएंगे सबसे पहले शुरुआत बड़ी खबरों के साथ अमिट्शा आज यूपी में यूपी का तुफानी दौरा करने वाले हैं चुनाव प्रचार करने वाले हैं प्रताबगर राइबरेली और गोंडा में चुनावी सभा को संबोधित करेंगे महिसीम योगी भी प्रचन्र प्रचार में जुटे हुए हैं मोखिमंत्री योगी आदितनाथ आज मोहनलाल गंच केसर गंच और अमेठी में जनसभा को संबोधित करने वाले हैं और तीसरी बड़ी खबर कल के मतदान से जुड़ी हुई है कल यूपी की 13 सीटों पर मतदान होना हैं ये तीन बड़ी खबरे जो कि हम विस्तार से जानेंगे केंद्री ग्रिह मत्री अमिच्शा आज प्रतापगर राइबरेली और गोंडा में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे इसके बाद दोपहर में एक बज़े राज़किया इंटर कॉलेज मैदान में राइबरेली में आयूजित जनसभा को संबोधित करेंगे दोपहर में तीन बज़े अमिच्शा गोंडा में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे तो अमिच शा की यूपी में तीन चुनावी जंसभाएं राइबा रेली और गोंडा 12 बजे प्रतापगर में जंसभा रहेगी रायबा रेली और गोंडा में भी अमिच शा आज कर जेंगे चुनाव प्रचार करते होें नजर आएंगे तो यूपी के चुनावी रण में अमिच्शा आज एक बर फिर से चुनाप्रचार करते हुए नजर आएंगे तीन चुनावी जिनसभाई आज अमिच्शा की रहने वाली है राय बारेली और गोंडा में भी जिनसभाई है दिली के सियम अर्विन के जिवाल ने पियम मोदी के 75 साल की उम्र में रिटार्मेंट की जो भविश्यवारी की है उसका बीजेपी ने बहुत ठोस उतर दिया है ग्रीमंत्री अमित्शा ने क्लियर कर दिया है कि बीजेपी के समविधान में कही नहीं लिखा है कि 75 साल पूरा होने पर नेता रेटायर हो जाएंगे जेल से निकले तो उम्र परटके इंडिया गटबंधन मुत्तो को तलाशते तलाशते जिस नायाब चीज़ को ढून कर लाई है वो है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की ओम्र अंधरिम जमानत पर जेल से छूटे दिल्ली के मुक्ष मंत्री अरवंध केजरिवाल का ये नया सियासी शिगूपा है तेलंगाना के सियम रिवंध रिड्डी का ये नया सियासी तराना है तिल्ली टु हैदराबाद इंडिया गडबंधन अब नहीं कर पा रहा अपनी बाद नहीं मिल रही आम आदमी गरीबों के लिए कल्यान की कोई बाद तो पूछ रहे हैं बताएं मोदी 75 साल की उम्र पूरी करेंगे तो छोड़ देंगे ताफ तोरता जबा ग्रे मंत्री अमेच शा से सुनें अरे भाई पहले मूल क्यों ऐसा बोले हैं कि 75 के बाद मोदी जी को बढ़ लेंगे वो ताय हो चुका है नहीं बदलना प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी इस साल नहीं अगले साल यानी 2025 में 17 सितंबर को अपनी उम्र की डायमंड जुबली मनाएंगे CM केजरिवाल के दिमाग में ये सवाल कहां से आया कि 75 साल की उम्र के बाद PM मोदी प्रधान मंत्री का बद छोड़ देंगे तो ये रिसर्च का विशह है लेकिन कहां इंडिया गड़बंधन केजरिवाल की अंतरिम जमानत के बाद मुद्दे पर BJP के शेकस्त का प्लैन तयार कर रही थी कहां केजरिवाल उम्र पर ही अटग गये सुनिए केजरिवाल ने क्या कहा कि 2014 में मोदी जी ने खुदने रूल बनाया था कि BJP के अंदर जो भी 75 साल का होगा उसको रिटाइर कर दिया जाएगा तब से पहले आडवानी जी को रिटाइर किया गया उसके पहले मुद्ली महरोर जोशी जी को रिटाइर किया गया फिर सुमित्रा महाजन को रिटाइर किया गया फिर यश्वन सिना को रिटाइर किया गया अब मोदी जी अगले साल 17 सितंबर को रिटाइर होने वाले हैं केजरिवाल की नजर सिर्फ पीम मोदी के रिटार्मेंट की उमर पर नहीं बलके उनकी आखों में बीजे पीं का भविश भी दिखता है अगर इनकी सरकार बनी तो पहले अगले दो महिने में योगी जी को निप्टाएंगे ये और उसके बाद मोदी जी के सबसे खास अमित शा को ये प्रधान मंतरी बनाएंगे तो मैं लोगों को देश के लोगों को आगा करना चाता हूँ मोदी जी अपने लिए वोट नहीं मांग रहे मोदी जी अमित शा को प्रधान मंतरी बनाने के लिए वोट मांग रहे मोदी ने देश को गैरंटी दिये और अमित शा ने मोदी की गैरंटी दिये मोदी ही थे, मोदी ही है, मोदी ही रहा है जिरब दिल्ली में 400 पार करेंगे इतना ही नहीं विदान सभा में भी भारी बहुमत से NDA की सरकारे बनेगी और ये सहजादे को, उनकी पार्टी को, उनकी उमर से भी कम सिटे मिलने वाली है बीजेपी के समविधान में नहीं लिखी 75 साल की बाद ये क्लियर कर दिया है ग्रेमंत्री अमित्षा ने तोन नेताओं का नाम लेकर जो की 75 साल के बाद रेटार्मेंट मोद में पीएम मोदी को लेकर हैं उनकी शंकात कितनी जायज है मैं देश की जनता के सामने स्पष्ट करना चाहता हूँ कि भाजपा के समविधान में इसा कोई प्रोविजन नहीं है मोदी जी ही 29 तक नित्रूत तो करेंगे और मोदी जी ही आने वाले चुनाओं का भी नित्रूतो करेंगे इंडी एलायंस के लिए कोई अच्छा समाचार नहीं है उनको खूस होने की जरूरत नहीं है 2023 में मध्यप्रदेश विधान सभा का चुनाओं हुआ इस चुनाओं के लिए बीज़ेपी ने 70 साल से जादा उम्र के 14 उम्मिद्वारों को मैदान में उतारा जिनमें सबसे उम्र दराज 80 साल के उम्मिद्वार थे यही नहीं वर्तवान लोगसभा में बीज़ेपी के 56 ऐसे सांसत हैं जो 70 साल से जादा उम्र को पार कर चुके हैं और अब की बार भी मैदान में ताल ठोप रहे हैं